Dunki versus Salaar box office collection, corporate booking को लेकर दोनों फिल्में निशाने पर हैं। क्या आपको पता है Corporate Booking क्या होता है? आगे वीडियो में आपसे Corporate Booking के बारे में जरूर बताएंगे, उससे पहले इस पे थोड़ा ध्यान जरूर दीजिए। इन दिनों box office पर दो सुपरस्टार्स की फिल्मों के बीच कांटे की टक्कर चल रही है। जी हाँ दोस्तों, नाम आप समझ गए होंगे। जी हाँ, बात Prabhas की salaar और शाहरुख की dunki के मुकाबले की हो रही है। एक दिन के आगे पीछे रिलीज हुई दोनों फिल्मों में salaar का प्रदर्शन dunki से बेहतर है। फिल्में देखने के लिए दर्शक जहां सिनेमाघरों का रुख कर रहे हैं, वहीं सोशल मीडिया पर एक नया स्यापा छिड़ा है। Sharukh Khan के फैंस salaar के निर्माताओं पर फेक box office फिगर दिखाने के आरोप लगा रहे हैं। साथ ही Corporate Booking को लेकर भी फिल्म निशाने पर है। ऐसे ही आरोप Prabhas के फैन की तरफ से dunki के मेकर्स पर लग रहे हैं। आखिर क्या है ये Corporate Booking, कहां से शुरू हुआ इसका ट्रेंड? वैसे बता दें, Corporate Booking एक टर्म है जिसमें किसी सुपरस्टार की फिल्म के कुछ निश्चित टिकट वे सारे ब्रांड्स खरीदते हैं जिनके लिए एक्टर एडवर्टाइजमेंट करता है। मतलब कोई स्टार अगर पंद्रह ब्रांड्स का एम्बेसडर है, ऐसे में उसकी फिल्म रिलीज होने पर हर एक ब्रांड उसकी फिल्म के एक एक करोड़ रुपए के टिकट खरीद लेता है और ये टिकट अपने ग्राहकों और डीलर्स आदि में फ्री में बांट देता है। इस तरह की जाने वाली टिकट बुकिंग को Corporate Booking कहा जाता है। इस बीच बेशक शाहरुख के फैंस salaar पर Corporate Booking के आरोप लगा रहे हों, मगर इससे पहले Sharukh Khan की पठान और जवान की भी खूब Corporate Booking हुई थी। वैसे एक Corporate Booking की ट्रेंड का चलन आज शुरू नहीं हुआ है। कहा जाता है कि राजेश खन्ना के दौर से Corporate Booking की शुरुआत हुई, फिर गोविंदा ने भी खूब एडवांस बुकिंग में टिकटें खरीदी। पहले ये चलन फिल्म के सितारों के बीच था, मगर हाल के दिनों में फिल्म को चलवाने के लिए अब निर्माता भी इसमें कूद पड़े हैं। जी हाँ, वैसे बात करें अब तक की दोनों फिल्मों की कलेक्शन की तो salaar को रिलीज हुए आठ दिन हो चुके हैं और सैकनिल्क रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म salaar ने इंडियन box office पर आठ दिनों में तीन सौ अठारह करोड़ की कमाई की है। वहीं वर्ल्ड वाइड पाँच सौ बयालीस करोड़ तिरसठ लाख का बिजनेस किया है। अब बात करें dunki फिल्म की तो इसे रिलीज हुए नौ दिन हो चुके हैं और फिल्म dunki ने इंडियन box office पर नौ दिनों में एक सौ सड़सठ करोड़ सैंतालीस लाख की कमाई की है। वहीं वर्ल्ड वाइड तीन सौ सत्रह करोड़ पच्चीस लाख का बिजनेस किया है। वैसे दोस्तों, आगे के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।